हलो गाइज तो आज हम लोग बात करेंगे एक अपकमिंग मेड इन इंडिया गेम के बारे में जिसकी चर्चा पुरी देश में हो रही है अंडर वर्ल्ड गैंग वास बोले तो यू जी डबलू तो ये एक PUBG Free 5 Fortnite जैसा Battle Royale गेम है जो की गैंग्सटर के लिए बना है और जहां तक मेरी बात है इस गेम की मिनिममम रिक्वार्मेंट 2GB RAM है और मिनिममम स्टोरे स्पेस 2GB है मतलब अगर तुम्हारा फोन लो एंड है तो भी तुम्हारा आम से खेल सकते हो तो गेम की कहानी धंदारा नामक टापू यानि आइलेंड से होती है जो की माया नाम के रिवर के कारण दो हिस्सों में बढ़ गया है और यही तुम्हारा मैप है इस गेम में तुम बिजिमाई की तरह सोलो, डूो एंड स्कौर्ट भी खेल सकते हो इस गेम में देशीपन का बहुत खयाल रखा गया है चाहे वो मैप का लोकेशन के बारे में हो या फिर गन के बारे में या फिर वेकल्स के बारे में तुम्हें पूरे तरीके से इंडियन टच मिलेगा अब आते हैं वेकल्स की ओर तो वेकल में तुम्हें जीप और क्लासिक 350 दिखने को मिले गया तो अब भाई तुम्हों क्लासिक 350 बस रोड पे नहीं गेमें भी चला सकते हो च्यारेक्टर के तौर पे तुम्हें दो नाम सुनने को मिलेंगे भौकाल टोली के भौकाल लीडर त्यागी भाईया या फिर हमारे वेलवेट टीम के स्टालिश बोरिश भाईया तो क्वेशन ये है कि तुम किसको लोगे और फिर किसकी लोगे रही बात कस्टमाइजेशन की तो हर एक चीज कस्टमाइज़िबल है अपने लुक से लेकर गन और वेकल तक हर एक नए सीजन के साथ न्यू चालेंजेज, न्यू वेपन्स, न्यू स्किन्स आते रहेंगे और अपना डंका बजाने के लिए लीडर बोर्ट पे तुम्हें टॉप करना होगा और हाइस सीजन रैंक डॉन अफ दा एरा अचीव करना होगा तो ये गेम शुरुआत में बस इंडिया में अवलेवल होगी, बागी कोई भी कंट्री में अवलेवल नहीं होगा और रही बात गेम्स की तो ये बस अंडॉइड यूजर के लिए होगा, एपल यूजर के लिए नहीं होगा अब आते हैं वेपन्स की ओर, तो वेपन्स में तुम्हें अभी तक M4 देखने को मिलेगा और AK47 देखने को मिलेगा, जो की एक AR गन है SMG में अगर देखोगे तो SMG में Sterling, जो की एक सब मशिन गन है और UG देखने को मिलेगा स्नाइपर के तौर पे तुम्हें Emily 303 देखने को मिलेगा और पिस्टल के तौर पे तुम्हें Beretta M9 और कट्टा देखने को मिलेगा मेले के लिए तुम्हें Hammer दिया हुआ है, तो Hammer उठाओ और Thor की तरह सब को पेल दो अब आते हैं Launch Date की ओर, तो Launch Date अभी तक कहीं भी किसी को बताये नहीं गया है Exactly कौन सा Date पे ये Release होगा, वो भी अभी तक किसी को नहीं पता है या फिर ये Early Access में आ रही है, ये भी किसी को नहीं पता है बट ये गेम इस साल जरूर आने वाली है और November से पहले तक आ जाएगी तो I hope तुमनों को ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो और वीडियो को लाइक करें